दोस्तों, मैं हूं Umashanker Kumar और आप देख रहे हैं banking tips Hindi YouTube channel. Friends, इस video में बात करने जा रहा हूं techno money pay aeps portal में aeps और माइक्रो एटीएम इस सर्विस पे retailer, distributor और सुपर को कितना कमीशन मिलता है, इसके बारे में आपको कंप्लीट जानकारी इस video में देने जा रहे हैं। और दूसरे पोर्टल से इसका कैसे बेहतर है aeps और माइक्रो एटीएम, इसके बारे में भी आपको कंप्लीट जानकारी देने जा रहे हैं। वीडियो के साथ शुरू से लेकर लास्ट तक बने रहें और चैनल पर अगर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन मिलेगा उस पर क्लिक करके ऑल को सिलेक्ट कर लें। चलिए चलते हैं आज के टॉपिक पे। सबसे पहले हम बात करते हैं retailer को aeps और माइक्रो एटीएम में कितना कमीशन मिलता है। retailer को 100 से लेकर के चौदह सौ निन्यानवे तक ट्रांजैक्शन करता है तो 0.1% कमीशन मिलता है, यानी कि 1000 का ट्रांजैक्शन किया तो एक रुपया, 2000 का किया तो दो रुपया। अब है कि 1500 से उनतीस सौ निन्यानवे के बीच ट्रांजैक्शन करता है तो 0.2% मिलता है। एक उदाहरण के लिए साइड में दिखाया गया है, 1400 का ट्रांजैक्शन किया तो एक रुपया चालीस पैसा और उनतीस सौ का करता है तो दो रुपया नब्बे पैसा मिलता है। तीन हज़ार से लेकर के उनहत्तर सौ निन्यानवे का ट्रांजैक्शन करता है इस बीच में तो नौ रुपया मिलता है। सात हज़ार से दस हज़ार के बीच ट्रांजैक्शन करता है तो दस रुपया पचास पैसा मिलता है, जो इस इंडस्ट्री में सबसे ज़्यादा है retailer का कमीशन। फ्रेंड्स, दस रुपया पचास पैसा कोई कंपनी नहीं देती है, लीगल कंपनी। अब distributor को कितना कमीशन मिलता है इसके बारे में भी देख लेते हैं। distributor को एक सौ से लेकर के चौदह सौ निन्यानवे का ट्रांजैक्शन करने पर zero point zero eight percent commission मिलता है। पंद्रह सौ से लेकर के उनतीस सौ निन्यानवे का ट्रांजैक्शन करता है तो zero point zero five percent commission मिलता है। उदाहरण के लिए देखिए, चौदह सौ का एक कैलकुलेशन करके दिखाया गया है, चौदह सौ का ट्रांजैक्शन करता है तो distributor को एक रुपया बारह पैसा कमीशन बनता है और उनतीस सौ का ट्रांजैक्शन करता है तो एक रुपया पैंतालीस पैसा का जो है ना प्रति ट्रांजैक्शन कमीशन distributor को बनता है। तीन हज़ार से लेकर के उनहत्तर सौ निन्यानवे का ट्रांजैक्शन करता है तो एक रुपया बनता है। सात हज़ार से ऊपर का कोई भी ट्रांजैक्शन करता है तो एक रुपया कमीशन मिलता है। तो distributor को फ्रेंड्स करीब करीब आप मान के चलिए कि डेढ़ से डेढ़ रुपया के आसपास प्रति ट्रांजैक्शन तक कमीशन बनता है distributor को, जो इस इंडस्ट्रीज में सबसे ज़्यादा है। और super distributor को कमीशन एक सौ से लेकर के चौदह सौ निन्यानवे के बीच ट्रांजैक्शन करने पर zero point zero five percent commission है। पंद्रह सौ से लेकर के उनतीस सौ निन्यानवे का ट्रांजैक्शन करता है तो zero point zero three percent commission है। तीन हज़ार से उनहत्तर सौ निन्यानवे रुपया तक ट्रांजैक्शन करता है zero point five percent commission है। और सात हज़ार से दस हज़ार के बीच ट्रांजैक्शन करता है तो zero point five percent commission है। ये कमी परसेंटेज वाले का एक उदाहरण के लिए साइड में दिखाया गया है। चौदह सौ का ट्रांजैक्शन करने पे super distributor को सत्तर पैसा मिलता है।
और उनतीस सौ का ट्रांजैक्शन करता है तो सतासी पैसा सुपर distributor को, जबकि इस इंडस्ट्रीज में किसी भी कंपनी में सुपर distributor को पच्चीस पैसा तीस पैसा से ज़्यादा नहीं मिलता है। इस ये तो उनतीस सौ का एक दिखाया गया है, उनतीस सौ निन्यानवे तक जीरो पॉइंट थ्री परसेंट है फ्रेंड्स। तो ये एक रुपया के आसपास सुपर distributor को कमीशन मिल जाता है प्रति ट्रांजैक्शन, जो इस इंडस्ट्रीज में किसी भी कंपनी में नहीं है। सबसे ज़्यादा aeps और माइक्रो एटीएम पे कमीशन मिलता है। आप वेबसाइट विजिट करना चाहते हैं तो W W dot techno money pay dot com visit कर सकते हैं। वहाँ से खुद भी वेबसाइट विजिट करके आप रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं अपना retailer के लिए और distributor के लिए। सुपर distributor के लिए आपको कांटेक्ट करना होगा। सुपर distributor या retailer कुछ भी बनना चाह रहे हैं तो video के डिस्क्रिप्शन में आपको नंबर मिलेगा और स्क्रीन पे भी आप नंबर देख पा रहे हैं, उस नंबर पे कांटेक्ट करके retailer, distributor या सुपर distributor बन सकते हैं। फ्रेंड्स, ये video अगर आपको अच्छा लगा हो तो ज़्यादा से ज़्यादा संख्या में video को लाइक करें, कमेंट करके बताएं कि आपको इसका कमीशन स्ट्रक्चर कैसा लगा techno money pay का, और ज़्यादा से ज़्यादा अपने मित्रों को भी शेयर करें ताकि वो भी इस video से लाभ ले सके। धन्यवाद।